नमस्कार, आज 20 फरवरी दिन रविवार है। आइए नजर डाल लेते हैं मध्य प्रदेश की 10 बड़ी खबरों पर। अगर आपने अभी तक जनसेवा लाइव चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप मध्य प्रदेश के किस जिले से वीडियो देख रहे हैं कमेंट कर जरूर बताएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट का शुभारंभ किया। उन्होंने प्लांट का वर्चुअल लोकार्पण किया। इस दौरान प्रदेश की जनता को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि समय के साथ इंदौर बदला है। इंदौर का नाम आते ही मन में स्वच्छता आती है। उन्होंने कहा कि गोवर्धन योजना कचरे से कंचन बनाने का अभियान है। बायो सीएनजी प्लांट में कचरे और गोबर से गैस बनेगी, इससे लोगों की आय होगी। प्लांट से सीएनजी के साथ ही जैविक खाद भी मिलेगी। सीएनजी से प्रदूषण भी कम होगा। धरती मां को नया जीवन मिलेगा। धरती का कायाकल्प होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रदेश सरकार पांच रुपये किलो में गोबर खरीदेगी। गोबर का इस्तेमाल सीएनजी प्लांट में किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में सोलर एनर्जी और बायो एनर्जी पर भी काम चल रहा है। पर्यावरण को बचाने के लिए प्रदेश में अंकुर अभियान चलाया जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि अगले विधानसभा चुनाव में अगर ईमानदारी से काम नहीं किया गया तो कांग्रेस की वापसी नहीं होगी। सर्किट हाउस में दिग्विजय सिंह कार्यकर्ताओं से चर्चा कर रहे थे। इस दौरान अलग अलग गुट बनाकर कार्यकर्ता उनसे मिलने पहुंचे। इसे देखकर दिग्विजय सिंह नाराज हो गए। उन्होंने कार्यकर्ताओं से एकजुट होकर काम करने के लिए कहा। दिग्विजय सिंह ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस बिखरी हुई है, इससे काम नहीं चलेगा। 2023 में ईमानदारी से चुनाव लड़ना होगा, नहीं तो कांग्रेस की वापसी नहीं होगी। रतलाम में मीडिया से बात करते हुए दिग्विजय सिंह ने कहा कि भाजपा, आरएसएस, विहिप, बजरंग दल राम को बेच रहे हैं। धर्म का उपयोग राजनीतिक हथियार के रूप में किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में मौसम का मिजाज फिर बदल गया है। प्रदेश के कई जिलों में बेमौसम बारिश हो रही है। सागर, बैतूल, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर, अमरकंटक, बालाघाट, छिंदवाड़ा और जबलपुर से हल्की बारिश हुई है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। अरब सागर से भी नमी आ रही है। इसकी वजह से प्रदेश में बादल छाए हुए हैं, तेज हवाएं चल रही हैं। मौसम विभाग ने दो से तीन दिन तक बारिश की संभावना जताई है। छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, अनूपपुर, डिंडोरी, बैतूल और नर्मदापुरम में आज भी बारिश हो सकती है।
मौसम साफ होते ही फिर से ठंड में बढ़ोतरी होगी। न्यूनतम तापमान में तेजी से कमी आएगी। इस बीच सबसे कम तापमान रीवा, ग्वालियर और खजुराहो का दर्ज किया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ रीवा जिले के दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने जन आक्रोश रैली को संबोधित किया। कमलनाथ ने कहा कि शिवराज सरकार कुछ भी कर ले, लेकिन व्यापम के दाग कभी नहीं धुलने वाले हैं। व्यापम का पाप कभी नहीं छुपने वाला है। व्यापम का फर्जीवाड़ा लोग कभी नहीं भूलने वाले हैं। कमलनाथ ने कहा कि व्यापम की भर्ती परीक्षाओं के माध्यम से फर्जीवाड़ा कर लाखों युवाओं का हक मारा गया, हजारों लोगों का जीवन बर्बाद किया गया, सैकड़ों बेगुनाहों की जान चली गई। इसके दोषी अभी भी बाहर घूम रहे हैं। कमलनाथ ने कहा कि ऐसा लग रहा है कि व्यापम का नाम बदलकर एक बार फिर नया फर्जीवाड़ा करने की तैयारी की गई है। उन्होंने कहा कि कई किसानों को अभी भी फसल बीमा की दावा राशि नहीं मिली है। किसान सहायता राशि का इंतजार कर रहे हैं। नुकसान के अनुपात में किसानों को कम राशि दी गई है। कमलनाथ ने कहा कि किसान परेशान हैं। हमेशा की तरह शिवराज सरकार की घोषणाएं और दावे हवा हवाई साबित हो रहे हैं। सरकार का किसान विरोधी चेहरा सबके सामने आ गया है। कमलनाथ ने रीवा में मंडलम, सेक्टर और बूथ कमेटी के पदाधिकारियों को भी संबोधित किया। कुंडलपुर में आयोजित गजरथ महोत्सव में जनप्रतिनिधि भी पहुंच रहे हैं। कमलनाथ के बाद केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला भी कुंडलपुर पहुंचे। उन्होंने आचार्य विद्यासागर महाराज और बड़े बाबा का आशीर्वाद लिया। पीयूष गोयल ने कहा कि आज उन्हें आचार्य विद्यासागर महाराज के दर्शन करने का सौभाग्य मिला। उन्होंने कहा कि मां से जैन धर्म की शिक्षा मिली है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 21 फरवरी को कुंडलपुर आने वाले हैं। इसके अलावा भी कई नेता कुंडलपुर आएंगे। इंदौर में केबीसी के नाम पर ठगी की गई है। ठग ने व्हाट्सएप पर कॉल कर केबीसी में चयन का झांसा दिया। टैक्स के नाम पर अपने खाते में सवा लाख रुपए जमा करा लिया। बाद में ठगने वाले ने मोबाइल बंद कर लिया। ठग ने कनाडिया थाना क्षेत्र की एक महिला को शिकार बनाया। ठगी का अंदेशा होने के बाद महिला और उसके पति ने पुलिस से शिकायत की। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। उज्जैन के बाल सुधार गृह से छह बाल कैदी फरार हो गए हैं। बाल कैदियों ने चौकीदार की आंख में मिर्च झोंक दी, रूम को बाहर से बंद कर दिया, जेब से गेट की चाबी लेकर बाल सुधार गृह से फरार हो गए। आरोपियों पर हत्या, बलात्कार और रंगदारी के मामले चल रहे हैं। सभी देवास जिले के रहने वाले हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। बाल कैदियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की टीम रवाना की गई है।
धार में सड़क हादसे में एक दूल्हे की मौत हो गई। कुछ देर बाद ही उसकी शादी होने वाली थी। दुल्हन बारात आने का इंतजार कर रही थी, लेकिन दूल्हे के हादसे की खबर पहुंची। जानकारी के अनुसार दूल्हे की कार डिवाइडर से टकरा गई। हादसे में मौके पर ही दूल्हे की मौत हो गई। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संचालक डॉक्टर मोहन भागवत उज्जैन के दौरे पर हैं। डॉक्टर भागवत 22 फरवरी तक उज्जैन में रहेंगे। इस दौरान वे विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। मालवा प्रांत के स्वयंसेवकों से चर्चा करेंगे। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की उज्जैन आ सकते हैं। डॉक्टर भागवत से मुलाकात कर महाकाल मंदिर में चल रहे कार्यों पर चर्चा कर सकते हैं। मोहन भागवत महाकाल की भस्म आरती में भी शामिल होंगे। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल खजुराहो पहुंचे। खजुराहो में राज्यपाल ने विभिन्न मंदिरों के दर्शन किए। इस दौरान उन्होंने कहा कि खजुराहो के मंदिर अद्भुत और भव्य हैं। यहाँ की कलाकृतियां देखकर मन बहुत प्रसन्न हुआ। यहाँ का रखरखाव उत्तम है। राज्यपाल ने पर्यटकों के साथ संवाद भी किया, पर्यटकों के साथ फोटो भी खिंचवाया। मध्य प्रदेश में कोरोना के 1013 नए मरीज मिले हैं। इलाज के दौरान दो मरीजों की मौत भी हो गई। इसके साथ ही कोरोना से अब तक दस हजार सात सौ तेरह मरीजों की मौत हो चुकी है। 24 घंटे में दो हजार तीन सौ तिरपन मरीज ठीक हुए। प्रदेश में एक्टिव मरीजों की संख्या घटकर आठ हजार तीन सौ चौसठ हो गई है। सबसे ज्यादा मरीज भोपाल में पाए गए।